दुनिया की population है 7.7 billion और इसमें से 4.48 billion लोग ऐसे हैं जो की हैं मंतली internet active users तो इसका मज़लब 58% जो वर्ल की population है वो एक दूसरे से connected है internet की वज़ा से पर इतने जारा internet user होने के बावजूद भी किसी को ये नहीं बता कि internet असल में काम कैसे करता है किसी को लगता है कि internet satellite से चलता है और किसी को लगता है कि internet cable से चलता है पर आज के इस वीडियो में आपकी ये confusion हमेशा के लिए दूर कर दूंगा तो नमस्कार दोस्तों मेरा ना मेसे जिन खरना और आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं किसे पहले मैं आपकी confusion करते हैं कि क्या internet जो आप अपने मुबाइल डेस्क्टॉप या लैप्टॉब पे यूज़ करते हैं तो अब आप सोच रहे हूंगे कि हम सेटलाइट से इतना काम करते हैं तो हम सेटलाइट से इंटरनेट की उसे नहीं कर सकते हैं तो इस question को answer के अपने के लिए मैं आपको एक example लेता हूँ माल लीजे आप ये वीडियो देख रहे हैं ये वीडियो आ रही है गूगल के डाटा सेंटर से स्पेसिफिकली गूगल के डाटा सेंटर में जो एसस्टी डिस्क पड़ी है उसमें से तो अगर गूगल को ये वीडियो आपके मुबाइल तक पहुचानी हो सेटलाइट इंटरनेट के दूर तो गूगल क्या करेगा गूगल अपने डाटा सेंटर से एक सिगनल छोड़ेगा इस सेटलाइट के तरफ ये सेटलाइट सिधा आपके तरफ सिगनल छोड़ेगी आपके तरफ आते आती यह सिगनल बहुद बीख हो जाएगा और bad weather के कारण मैं ये भी हो सकता है तो इसलिए हम सेटलाइट से ज़्यादा Internet use नहीं कर सकते, तो अगर हम Internet इस दुनिया में पैला हुए जैसा कि आप पीछे देख सकते हैं और यह पीछे जो मैंने एक लिंक भी देया हुए है डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से देख सकते हैं यह सारे दुनिया में जो और जैसा आप देख सकते हैं मुंबई में एक आती है कोची में आती है और ऐसे इंडिया में दो तिन जगा पे और भी आती है यह केवल पर आपके दमाद में एक और कुश्शन होगा कि हमारे मुबाइल से कोई केवल connected ही नहीं है तो हम कैसे इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो दोस्तों आपके मुबाइल से केवल कोई करनेक्टर नहीं है पर जो आपका मुबाइल है यह connected है सीदा आपके घियो या एंटल के टा से जलता है पर ऐसे में अगर ये केबल हमेशा ही समुंदर के नीचे रहती हैं तो क्या ये कभी कटते नहीं ये खराब नहीं होती कोई शिप इनको नहीं काड़ती को शार्क नहीं खा देती दोस्तों इसका ख़तरा बना रहता है और एक बार हुआ भी था कि शिप के एंकर ने शिप के एंकर ने एक केबल काड़ दी थी और अफरीका को कोई नेशन था और वहां इंटरनेट का पूरी तरह से ब्लैक आउट हो गया था पर क्या इंटरनेट ब्लैक आट होनी का खतरा इंडिया में है जी नहीं क्योंकि इंडिया में आप बहुत सारी इंटरनेट फाइबर केबल जी आ रही है और अगर कोई माली जी गलती से कोई केबल कर जाती है या कोई केबल को हो जाता है खराब हो जाती है इंटरनेट ब्लैक आउट होने का ख़दरा सारा लाउन जहां लाइबरिया जैसी कंट्रीज में हैं जहां पर सिर्फ यह देखी एक ही ऑप्टिकल फाइबर केबल जाती है और इंडिया में तो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता आज की वीडियो के लिए बस इतना ही अब हम मिलेंगे अपनी नई वीडियो में और अगर आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा कुछ आपको नया ग्यान पराप्त हुआ तो इस चैनल को सस्क्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेर करके अप